अगर आप Realme के फैन हैं दोस्तो मेरी तरह है तो आप सियोडली Realme 9 Series का तो वेट करते ही होंगे Realme 9 Series का जो वेट है दोस्तो आपके लिए खतम होने वाला है क्योंकि Realme 9 Series को लेकि ओफिसियल जानकाड़ी आ चुकी है Realme 9 Series का जो लाँच है दोस्तो वो 9 September का जो लाँच होगा Realme का जहांपे Realme 8i, Realme 8s और Realme Pad लाँच होने वाला है उसी में एक Big Announcement होने वाला है जहांपे Realme 9 Series से Related आपको बहुत सारी जानकाड़ी मिलने वाली है वैल इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Realme 9 Pro के बारे में Realme 9 Pro के काफी साड़े स्पेक बहार निकल के आए हैं बहुत सारे लीक्स हैं, बहुत सारे रूमर्स हैं तो चलिए आज कि इस वीडियो में जानते हैं कि Realme 9 Pro में हमें क्या कुछ मिल सकता है तो बिना किस दिरी के वीडियो में चलते हैं सबसे पहले दुस्तों बात करते हैं इस फोन के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी को लेके तो ऐसा बोला जा रहा है इस फोन में हमें Polycarbonate Body ही देखने को मिलेगी लेकिन जो डिस्पले होने वाली है दोस्तों वो फिर से आपको Super AMOLED देखने को मिल जाएगी और इस बार आपको higher refresh rate भी देखने को मिलेगा 90Hz या फिर 120Hz का जो कि काफी अच्छी बात हो जाती है protection के लिए यहाँ पर गोडला ग्लास का इस्तमाल किया जाएगा और साथ यहाँ पर सिंगल पंच होल आपको देखने को मिल जाएगी look wise यह phone जो है काफी अच्छा रहने वाला है दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ performance को लेके तो ऐसा बोला जा रहा है यह phone जो है 5G chipset के साथ launch होगा और इस phone में दोस्तों हमें मिल सकता है snap drain का 768G 5G chipset जो कि काफी बढ़िया performance देता है यह chipset जो है हम पहले भी देख चुके है IQZ3 में तो वो phone हमने personally use किया और उसमें performance में काफी धांसू लगी है तो performance को लेकि आपको इस बार टैंसर लेने की जरूरत नहीं है काफी अच्छी performance आपको इस phone में देखने को मिल जाएगी साथ यसाथ phone में आपको 6GB RAM, 128GB storage, 8GB RAM, 128GB storage के दो variant देखने को मिल सकते हैं और microSD card लगाने के लिए अलग से slot भी देखने को मिल जाएगा उसके बाद अगर बात करते हैं दुस्तो इस phone के cameras के उपर तो cameras भी अच्छे होने वाले हैं दुस्तो Realme के जो number series होते हुआ पे cameras पे काफी ज़्यान दिया जाता है तो पिछले साल हमने देखा 108MP का camera हमें देखने को मिला था Realme 8 Pro में लेकिन ऐसा बोला जारा है इस बार जो है ना camera थोड़ा सा downgrade हो सकता है 64MP का camera आपको इसमें देखने को मिल सकता है क्यूंकि साड़ी चीज़ अगर upgrade करेंगे तो price जो है काफी ज़्यादा high हो जाएगी इसलिए 64MP का primary camera होगा 8MP का ultra wide angle lens और 2MP का depth sensor देखने को मिलेगा यानि पीछे आपको triple camera का setup देखने को मिल सकता है और selfie की बात करें तो selfie के लिए यहाँ पे 32MP का selfie camera होने वाले बागी cameras में बहुत सारे features आपको देखने को मिल जाएंगे जो काफी interesting होने वाले है मुझे लगता है इस बार इस phone का जो camera है काफी अच्छा रहेगा battery life की बात करें तो यहाँ पे 4000-500mm की battery देखने को मिल सकती है जिसमें हमें दुस्तो 50 या फिर 65W का fast charging भी देखने को मिल जाएगा phone USB Type-C port के साथ आने वाला है in-display fingerprint scanner आपको देखने को मिल जाएगा rate जो है अभी confirm नहीं हुआ है लेकिन जो leaks बता रहे दूस्तों ऐसा बोला जा रहा है यह phone जो है ना आपको दिवाली से पहले देखने को मिलेगा और October में दूस्तों आप यह phone इंडिया में देख पाओगे मुझे लगता है कि first week of October जो हमें यह phone देखने को मिल जाएगा क्योंकि उसी के आसपास दिवाली भी है और दिवाली में phone launch करने का reason यह है क्योंकि उनको बहुत सारे phone बेचने है दिवाली के टाइम में बहुत सारे phone में offer रहता है और बहुत सारे phone जो है बिखते है प्राइस की बात करें तो इस phone की price मुझे लगती है कि 19,999 रुपे से start हो सकती है बाग दोस्तों आपको क्या लगता है इस phone के बाड़े में हमें comment section में जरूर बताना इस वीडियो में इतना ही था मिलते हैं आने वालग लिग से वीडियो में तब तक के लिए enjoy करें